नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बैंक निफ्टी अभी कितना नीचे गिर सकती है, अगर नीचे गिरने वाली है तो कितना नीचे गिर सकती है, अगर यहाँ से ऊपर जाने वाली है तो कितना ऊपर जा सकती है, ये चीज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो कहीं मत जाइएगा, अगर आपको बैंक निफ्टी में ट्रेड करना है या फिर करते हो आप तो जरूर ये वीडियो देखिए, क्योंकि इसमें मैंने जो लेवल्स बताया ना वो काफी कमाल के लेवल्स हैं और काफी इंटरेस्टिंग लेवल हैं। अभी आप स्क्रीन पे देखोगे, यहाँ पे स्क्रीन पे आप देखो तो बैंक निफ्टी यहाँ पे डे टाइम फ्रेम पे मैंने ओपन किया हुआ है। आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, क्या दिख रहा है बताइए? यहाँ पे ये दिख रहा है कि मार्केट ऊपर गया, ठीक है। यहाँ पे देखो आप, मार्केट यहाँ पे ऊपर गया, नीचे आया, फिर ऊपर गया और फिर यहाँ पे नीचे आया, फिर यहाँ पे इस तरीके से नीचे आ गया। ये कहीं ना कहीं ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनाया जो कि काम नहीं किया यहाँ पे। एंड उसके बाद यहाँ पे देखोगे तो यहाँ फिर से इस तरीके से मूवमेंट करके कंसोलिडेट करके यहाँ पे ये एक रैली यहाँ पे दिया, ठीक है, जो कि काफी अच्छी रैली। और उसके बाद यहाँ पे रैली देने के बाद सीधे सीधे कैंडल्स यहाँ पे गिरना स्टार्ट कर दिए, ठीक है। चार कैंडल अगर आप देखो तो यहाँ पे पहला रेड, दूसरा रेड, तीसरा रेड और चौथा रेड, सभी के सभी कैंडल यहाँ पे रेड बनते चले जा रहे हैं पिछले वीक से। तो अभी आपको यहाँ पे क्या करना है, सिंपल चीजों को समझिएगा। जब मार्केट यहाँ पे गिर रहा था, इस जगह पे जब गिर रहा था तो इसी तरीके से यहाँ भी गिर रहा है, सेम उसी तरीके से गिर रहा है, बस बीच में यहाँ पे कहीं हॉल्ट किया था, इस जगह पे देखोगे आप हॉल्ट किया था, नहीं तो ये फॉल किया था। उसके बाद अब यहाँ पे जो समय चल रहा है ना, अभी जो समय चल रहा है वो एक साइडवेज का समय चल रहा है। क्यों चल रहा है? यहाँ भी जब पहले मार्केट गिरा था तो इस तरीके से गिरा और उसके बाद एक साइडवेज हो गया यहाँ पे, यहाँ भी एक साइडवेज होना चाहिए 45,000 के करीब यहाँ पे मार्केट का एक रेजिस्टेंस बनना चाहिए और यहाँ पे कहीं मार्केट का एक सपोर्ट बनना चाहिए, इसके बीच में चलना चाहिए मार्केट को। 44,600 से लेकर के 45,000 के आसपास तक एक एरिया होना चाहिए जो कि मार्केट उसमें कंसोलिडेट करे और वहीं पे थोड़ा सा समय व्यतीत करे। अगर यहाँ पे समय व्यतीत करके ये निकलता है ऊपर तो काफी अच्छा लेवल मिलेगा हम लोग को। सारी चीजें हम लोग बिल्कुल विस्तार से देखेंगे। सबसे पहले थोड़ा सा और टाइम फ्रेम बढ़ाते हैं जिससे हम लोग को और क्लियर हो जाए। यहाँ पे वन वीक के टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं तो वन वीक के टाइम फ्रेम पे हम लोग यहाँ पे देखेंगे इस जगह पे कहीं यहाँ पे आप देखोगे तो मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ पे आने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। मैं मार्क कर देता हूँ, मार्केट कहीं ना कहीं वीकली टाइम फ्रेम पे यहाँ पे आने की कोशिश कर रहा है, यानी कि 43,624 के आसपास, यानी कि आप 600 भी बोल सकते हो यहाँ पे राउंड ऑफ करके। तो यहाँ पे कहीं मार्केट आना चाहता है। क्यों आना चाहता है? क्योंकि वीकली अगर हम लोग देखें तो मार्केट किस तरीके से परफॉर्म किया, यहाँ आया, पहली बार ऊपर आया, नहीं जा पाया ऊपर, नीचे आया, कंसोलिडेट किया, फिर यहाँ पे नीचे आके यहाँ पे कंसोलिडेट किया, फिर यहाँ पे कोशिश किया, पहले वीक कोशिश किया, फिर दूसरे वीक यहाँ पे ब्रेकआउट कर दिया। एंड उसके बाद यहाँ पे इसी लाइन पे, ये जो वीकली वाली लाइन है, जो रेड लाइन मैंने बनाई है, ये ये एक वीकली टाइम फ्रेम का एक लाइन, ये रेजिस्टेंस बन रहा था। अब ये हो गया है सपोर्ट, यहाँ पे सपोर्ट हो गया है और इस सपोर्ट से मार्केट यहाँ ऊपर गया, पुल बैक लिया, फिर ऊपर गया।
कहीं ना कहीं अच्छा टारगेट था, अच्छा टारगेट दिया, क्योंकि अभी एक कैंडल जो है, एक कैंडल आपकी वन वीक की है, तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि कैंडल छोटी नहीं है। कैंडल अगर आप डे टाइम फ्रेम पे देखोगे तो उसमें फाइव डेज का एक कैंडल बन रहा है जो कि वन वीक का बन रहा है। तो फिर वापस आया यहाँ पे, फिर इसी जगह पे ये दोबारा से इसने सपोर्ट बनाया, यहाँ पे डबल बॉटम आप कह सकते हो, ये बॉटम एंड ये बॉटम, डबल बॉटम बनाया, उसका फिर यहाँ से रैली किया। फिर ऊपर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ऊपर साइड में इस जगह पे डबल टॉप स्ट्रक्चर यहाँ पे बना रहा है। तो आप थोड़ा सा आप ध्यान से एक चीज देखना यहाँ पे क्या बन रहा है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से आप देखोगे तो यहाँ पे एक एम पैटर्न बन रहा है इस तरीके से। अगर आप ड्रॉ करो, थोड़ा सा मैं क्लियर कर देता हूँ चार्ट जिससे आपको क्लियर यहाँ पे नजर आएगा, ठीक है। आप देखो यहाँ पे अगर थोड़ा सा मैं जूम आउट कर दूं यहाँ पे, तो जूम आउट करके अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं एक एम पैटर्न भी बन सकता है इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से एक एम पैटर्न भी बन सकता है यहाँ तक, पर यहाँ इतना ज़्यादा मार्केट क्रैश तो नहीं करना चाहिए। यहाँ पे कहीं हमको एक सपोर्ट मिलना चाहिए और ये सपोर्ट मिलने के बाद सीधे सीधे यहाँ से पुल बैक लेना मार्केट ले सकता है, ठीक है। अब सपोज करो यहाँ पे ब्रेक कर देता है, इस जगह पे कहीं ब्रेक कर देता है, 43,000 को क्रॉस कर देता है, ये एरिया जो है 43,000 को अगर ये क्रॉस कर देता है तो सिंपल सिंपल हम लोग यहाँ पे पुट साइड का आराम से पोजीशन बना के नीचे साइड में चले जाएंगे। पर ऐसा अभी होने वाला तो नहीं है, पर अगर हो जाए तो हम लोग पुट साइड का ही ट्रेड बनाएंगे। टारगेट हम लोग का वीकली टाइम के हिसाब से 39,000 का यहाँ पे रहेगा, ये वाला एरिया हम लोग का रहेगा अगर वीकली टाइम फ्रेम पे ये गिरता है मार्केट तो। अब सपोज मार्केट नहीं गिरता, ठीक है, सपोज करो मार्केट यहाँ पे नहीं गिर रहा है तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पे आ जाएंगे 15 मिनट टाइम फ्रेम पे, नॉर्मल यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे क्या हो रहा है। मार्केट अभी यहाँ पे रैली करते हुए गई है ऊपर, वन आवर पे आ जाते हैं क्योंकि कैंडल सारी कैंडल यहाँ पे नहीं आ पा रही है। चलो वन आवर के कैंडल पे देखेंगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं मार्केट जो है पॉज ले रहा है इस एरिया पे। यहाँ पे आप देखोगे तो ये एरिया एक सपोर्ट बनाने की कोशिश कर रहा है यहाँ पे, ये एरिया, ठीक है, ये एरिया सपोर्ट कहीं ना कहीं बनाने की कोशिश कर रहा है और मार्केट यहाँ पे कहीं ना कहीं एक ट्रेंड लाइन थी छोटी सी, वो भी यहाँ पे इसने ब्रेक कर दिया है, ठीक है। देखिए कहीं भी आपको कोई भी कंफ्यूजन होगा ना तो आप उसको जरूर से एक बार पूछ लेना, क्योंकि कंफ्यूजन अगर आप बना के रखोगे तो फिर आप अच्छे से ट्रेड नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे आप देखो हुआ क्या, मार्केट इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पे रिस्पेक्ट किया, मे बी यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा, ठीक है, मैं थोड़ा सा और इधर कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे सपोर्ट लिया और यहाँ पे भी सपोर्ट लिया था ये, पर अगले दिन मार्केट गैप डाउन खुल गया, जिसके कारण मार्केट यहाँ पे सीधे सीधे नीचे आने लगा। अब नीचे साइड में ये टारगेट था एंड उसके बाद की बात करें अगर, तो अभी भी टारगेट इसका खत्म नहीं हुआ है, टारगेट इसको पूरा अचीव नहीं हुआ है बैंक निफ्टी को। अब दूसरा टारगेट ये वाला एरिया है, ठीक है, तीसरा टारगेट ये वाला एरिया है। तो ये दो टारगेट आपके लिए अभी इंपॉर्टेंट है नीचे साइड में। नीचे साइड में जब मार्केट यहाँ पे निकलेगा तो 44,220 का लेवल रहेगा, पहला सपोर्ट रहेगा। अब सपोर्ट मतलब ये नहीं होता है कि सपोर्ट लेगा ही लेगा, सपोर्ट लेगा और उसके बाद उसको ब्रेक करने के लिए भी ट्राई करेगा। अगर ब्रेक कर देता है तो फिर नीचे साइड का सपोर्ट हो जाएगा। ये सपोर्ट हम लोग का बना, ठीक है, ये सपोर्ट हम लोग का बना यहाँ पे। अब इसके बाद अगर मार्केट यहाँ आता है तो ये एक बार और ट्राई करेगा नीचे जाने के लिए, तो ये दूसरा सपोर्ट हम लोग का हो जाएगा 43,844 का सपोर्ट हो जाएगा। दो सपोर्ट मैंने बता दिया। तीसरा सपोर्ट है 43,630 का सपोर्ट है, 3020 आप कहो, यहाँ पे थोड़ा राउंड अप ले लेना वहाँ पे 10-20 पॉइंट का। ये तीनों के तीनों लेवल आपके नीचे साइड में सपोर्ट रहेंगे। और ऊपर साइड की बात करेंगे तो ऊपर साइड में यहाँ पे जब तक मार्केट जब तक मार्केट इस लेवल को क्रॉस करके ऊपर नहीं निकलता है ना, forty five thousand forty five thousand के आसपास का जो एरिया है ना ये वाला, ये जब तक क्रॉस करके नहीं निकलता है ना तब तक आपको यहाँ पे बुलिश यानी कि आपको कॉल का पोजीशन बनाने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि यहाँ पे क्या होगा ना, मार्केट थोड़ा सा पुल बैक ले सकते हैं, यानी कि जब जब भी उस लेवल पे जाएगा 45,000 पे, तब मार्केट यहाँ पे नीचे साइड में आने का प्रयास करेगा। अगर एक सिंगल कैंडल बुलिश कैंडल बनती है और रॉकेट की तरह निकल जाती है, ठीक है, यहाँ पे अगर रॉकेट की तरह इस तरीके से निकल जाती है तब वहां पे मार्केट थोड़ा सा पॉज लेकर के फिर ये ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी बनेगी। प्राइस एक्शन को समझिए, ठीक है, अगर प्राइस एक्शन को समझेंगे यहाँ पे तो आपको और अच्छे तरीके से मार्केट को देखने में और समझने में बहुत अच्छा मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इस तरीके से अगर मान लो सपोज मूवमेंट होता है, अब देखो मार्केट को कोई नहीं जानता है कि मार्केट कब ओपन होगा और मतलब कब नहीं, कहाँ ओपन होगा, ठीक है, और किस साइड किस डायरेक्शन में जा सकता है और कहाँ तक जा सकता है। हम लोग बस प्राइस एक्शन से ये पता करते हैं कि मार्केट कब हम लोग को कितना टारगेट दे सकता है, क्या हम लोग का नेक्स्ट टारगेट बन सकता है, तो ये सारी चीजें हम लोग बस देखते हैं। अब यहाँ पे जो ऊपर साइड का पहला टारगेट होगा वो यही होगा, ये लाइन होगी, ठीक है। जब भी मार्केट यहाँ पे ऊपर निकलेगा, यहाँ पे सपोर्ट आके लेगा वापस से, फिर जब पुल बैक ऊपर जा ऊपर जाएगा तो ये टारगेट आपका रहेगा। अब सपोज करो कि ये टारगेट आपको मिल जाता है तो पहला टारगेट नॉर्मल ये रहेगा, ठीक है, दूसरा टारगेट ये रहेगा, ठीक है। तो दो टारगेट आपका यहाँ पे ऊपर साइड में बन रहा है जो कि काफी जबरदस्त बन रहा है गाइस। आप अगर लाइव में नहीं रहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, आपको बहुत सारी चीजें सीखनी अभी बाकी हैं। तो ये एरिया आपका रहेगा आपका सबसे पहला रेजिस्टेंस 45,580-90 का रेजिस्टेंस मान सकते हैं इसको, ठीक है, ये वाला एरिया। एंड उसके बाद ये वाला एरिया आपका टारगेट होना चाहिए अगर मार्केट ऊपर साइड में निकलने का प्रयास करता है तो। बीच में यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये थोड़ा सा गैप भी है, ये गैप भी यहाँ पे मार्केट फिल करने की कोशिश करेगा। तो ये दो टारगेट आपको सिंपली मैंने बताया यहाँ पे नॉर्मल, इस दोनों टारगेट को आप देखना और साथ में लाइव स्ट्रीम को भी आप ज्वाइन करना। कोई भी डाउट होता है आप इंस्टेंट पूछ सकते हो, इसी वीडियो के नीचे आप कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर कोई भी डाउट आपको हो रहा है कि मार्केट ऐसे नहीं ऐसे मूव करना चाहिए, ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए, तो आप जरूर अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताओ एंड कमेंट करके जरूर uh, बताना आपको कोई भी अगर डाउट होता है या फिर आप कुछ बताना चाहते हो तो। आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी हो, बहुत ही सारी बहुत बहुत ज़्यादा चीज़ें आपको सीखने को मिली हो, तो आप इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं लाइव स्ट्रीम में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।